Hi friends, good morning. मैं हरबीर सिंह आप सभी का आपके अपने स्टडी चैनल स्टडी 24 Official में दिल से स्वागत करता हूं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपको सारी चीज़ें जेन्युइन मिलेंगी। और अगर आप टीचिंग लाइन से हैं तो ये चैनल आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो साथियों, आज की इस मॉर्निंग न्यूज़ में मैं आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट खबरें लेकर आया हूं। सबसे पहले कोर्ट ने कुछ कहा है दिल्ली के स्कूलों को, तो उस पर डिस्कशन करेंगे। इसके बाद जेबीटी से जुड़ी हुई कुछ खबर है, उस पर डिस्कस करेंगे। और इसके बाद प्राइवेट स्कूलों से जुड़ी हुई कुछ खबर है, उस पर डिस्कशन करेंगे। तो साथियों, आज इस वीडियो को आप जरूर देखें, क्योंकि इसमें अगर आप शिक्षक बनने वाले हैं या आपके बच्चे भी प्राइवेट स्कूलों में पढ़ रहे हैं तो बहुत इंपॉर्टेंट खबर है। तो साथियों, अभी बात करते हैं, कल मैंने एक क्वेश्चन दिया था कि चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने जीवन का अंतिम समय कहां पर बिताया था। तो साथियों, वो था श्रवण बेल गोला, श्रवण बेल गोला में बिताया था। करेक्ट आंसर है परविंदर नरवाल, रुखसाना खान, एस आर टंटू, अशोक कौशिक और अनिल कुमार। ये सबसे पहले करेक्ट आंसर आए टॉप फाइव कमेंट्स। इसके बाद और भी साथियों के करेक्ट आंसर्स हैं। इसके बाद जो आज का क्वेश्चन है, भारत को हिंदुस्तान किसने कहा? मतलब भारत को हिंदुस्तान सबसे पहले किसने कहा? तो इस पर आप अपने कमेंट जरूर दें। तो साथियों, अभी हम डिस्कस करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि सातवां वेतन आयोग 1 जनवरी 2016 को लागू हुआ था। तो इसके बावजूद भी स्कूलों में जो प्राइवेट टीचर्स हैं उनको सैलरी नहीं दी जाती अच्छे से। तो इस पर जो कोर्ट है, कोर्ट ने गवर्नमेंट से जवाब मांगा है, दिल्ली सरकार से जवाब मांगा है कि आप जवाब दें कि क्या जो टीचर्स हैं प्राइवेट स्कूलों में, क्या उनको सैलरी मिल पा रही है, क्या सातवें वेतन आयोग के अनुसार उनको सैलरी मिल पा रही है। साथियों, जैसा कि आप जानते हैं कि मैंने भी इस टॉपिक पर दो बार वीडियो बना चुका हूं मैं, और मैंने खुद, मैं आपको बता देता हूं, अशोक अग्रवाल सर को ये वीडियो पोस्ट करी थी, उनको मतलब बताया था कि सर आप इस पर कुछ करें। तो इसके बाद जो अशोक अग्रवाल सर हैं उन्होंने क्या कहा है कि लगभग एक परसेंट, मतलब एक परसेंट टीचर्स को ही सातवें वेतन आयोग के अनुसार सैलरी दी जाती है। ये चौंकाने वाली खबर है। और साथियों, जो स्कूल में, प्राइवेट स्कूलों में अध्यापक पढ़ा रहे हैं, ये उनके लिए अच्छी खबर आने वाली है। और आप अगर सहयोग करें तो बहुत कुछ अच्छा हो सकता है।
साथियों, मैं ये नहीं कह रहा कि I am from a politics party, no, बस मैं ये चाहता हूं कि सभी को हक मिले, किसी के साथ गलत ना हो। तो इसके बाद आप समझ सकते हैं कि लगभग एक परसेंट को ही ये सातवें वेतन आयोग का फायदा दिया जाता है, मतलब उसके अकॉर्डिंग सैलरी दी जाती है। लेकिन होता क्या है, मैं आपको बता देता हूं, होता क्या है कि टीचर्स क्या करते हैं, उनकी सैलरी टेन थाउजेंड है तो वो क्या करते हैं, thirty thousand, forty thousand, twenty five thousand, उस पर उस पर क्या करते हैं, साइन करते हैं। तो गलती ये है सबसे बड़ी, क्योंकि आप लोग अपने हाथ पहले ही कटवा देते हैं, आपके पास क्या प्रूफ रहता है। अगर आपके साथ ऐसा होता है तो आप वीडियो रिकॉर्डिंग करें, ऑडियो रिकॉर्डिंग करें, आप उसका कोई प्रूफ दें, आप अशोक अग्रवाल सर को मतलब सेंड करें, क्योंकि ये अशोक अग्रवाल सर आपके लिए इतना कर रहे हैं, ये बहुत बड़ी बात है। और ऐसा नहीं है, अगर आप इनको प्रूफ देंगे तो ये जरूर आपके लिए कुछ करेंगे। तो साथियों, ये बहुत अच्छी बात है कि कोर्ट ने जवाब मांगा है और अशोक अग्रवाल सर ने बताया कि एक परसेंट को ये मिल रहा है बेनिफिट सातवें वेतन आयोग के अनुसार। और उन्होंने कहा है कि जो शिक्षकों की कंडीशन है प्राइवेट स्कूलों में, उनको सैलरी नहीं दी जाती। इसके बाद और इंपोर्टेंट खबर आ रही है कि जो प्राइवेट स्कूल हैं जो फीस बढ़ाने वाले हैं, तो आठ अप्रैल तक रोक लगा दी गई है। अगर आपसे फीस ज्यादा वसूल कर रहे हैं, फीस बढ़ा के ले रहे हैं तो गलत है, आप उन पर कार्रवाई कर सकते हैं। दिल्ली के अंदर अगर स्कूल आपसे ज्यादा फीस ले रहे हैं तो आठ अप्रैल तक रोक लगा दी गई है फीस पर, आपको बता देता हूं। इसके बाद साथियों और इंपोर्टेंट खबर है, मैं आपको बता देता हूं। तो आप अगर इस चैनल पर नए हैं तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो साथियों चार सौ अठारह जेबीटी जो टीचर है उनकी ज्वाइनिंग लटक गई है, बता देता हूं। चार सौ अठारह जेबीटी टीचर्स की जो ज्वाइनिंग है वो लटक चुकी है। क्यों लटक गई है आपको बता देता हूं, इसका रीजन है आचार संहिता के कारण। और मतलब ये किसमें थे, चंडीगढ़ के सरकारी स्कूलों में नए शिक्षकों की जो ज्वाइनिंग होनी थी एसएसए के तहत, मतलब सर्व शिक्षा अभियान के तहत चार सौ अठारह जो जेबीटी टीचर्स की ज्वाइनिंग होनी थी, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन का काम भी पूरा हो चुका है, लेकिन रीजन क्या है, आचार संहिता के कारण उनकी ज्वाइनिंग अभी रुकी हुई है। तो अभी देखते हैं क्या होता है। हालांकि अभी मतलब रुकी हुई है ज्वाइनिंग, अगर कोई अलग न्यूज मिलती है, अपडेट मिलती है तो आपको बता दिया जाएगा। तो साथियों ये अभी अपडेट है आप लोगों के लिए। और सबसे इंपॉर्टेंट जो खबर मैं आपको बताना चाहता था वो ये है कि अगर आपके साथ प्राइवेट स्कूलों में तीन हजार सैलरी दी जाती है, चार हजार सैलरी दी जाती है और आपसे साइन करवाए जाते हैं ज्यादा सैलरी पे, तो आप उसका कोई प्रूफ लें और अशोक अग्रवाल सर को आप पर्सनली सेंड करें।
और अगर आप शिक्षक होकर भी ये सारी चीज़ें सहन करेंगे तो बहुत गलत है। मैं इसका बिल्कुल सहमत मतलब सहमत नहीं हूँ इस बात से बिल्कुल भी, मैं इसको सपोर्ट नहीं करता। आप शिक्षक होकर, मैं बात कहना चाहता हूँ, तो उम्मीद होती है कि एक शिक्षक समाज को सुधारेगा, लेकिन अगर वो अध्यापक ही उस मतलब शोषण का शिकार हो रहा है तो ये बहुत गलत बात है। आप समाज को कैसे सुधार सकते हैं? सबसे पहले हमें अपनी ही दशा सुधारनी होगी। तो साथियों, अगर मेरी बात से सहमत हो तो वीडियो को फैला दो, लाइक करो और कमेंट करो, शेयर करो। जय हिंद।